फ्रेंड्स, मैं आ गई हूँ एक नए वीडियो के साथ। देखिए। हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? हाय फ्रेंड्स, नमस्ते, कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। और Mr and Mrs Bhide family vlogs में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ, बहुत दिन बाद बनाने वाली हूँ आज बैंगन, भरता बैंगन बनाने वाली हूँ। तो वो recipe आपके साथ शेयर करूँगी, तो आप लोग भी देखिएगा और एंजॉय कीजिएगा कि मैं किस तरीके से बनाती हूँ। हमारे यहाँ इस तरीके से ही बनाते हैं, तो वो तरीका मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो I hope आपको अच्छा लगे, वीडियो में बने रहिएगा, इसकी बिल्कुल भी मत करना, पूरा वीडियो देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा कि मैं किस तरीके से बैंगन, भरवा बैंगन किस तरीके से बनाती हूँ। तो चलिए मिलती हूँ आपको मैं अब किचन में। तो फ्रेंड्स, फाइनली मैं आ गई हूँ किचन में और ये मसाले निकाल लिए हैं मैंने। तो ये है काली मिर्ची, थोड़ा सा सौंफ और ये है मेथी दाना और ये राई है और जीरा। तो चलिए इन सबको एक पैन में सेंक लेंगे, इनको चटकने तक सेकेंगे। तो ये चटकने लग गई हैं, तो लगभग ये पक चुके हैं और मैंने इनको निकाल लिए हैं एक प्लेट में और ये ठंडे होने के लिए रख दिए थे मैंने, तो ये ठंडे हो गए हैं। उसके बाद मैं इनको चकले पे ही पीस लूँगी। वैसे भी ये क्रैकर हो गए हैं तो बहुत जल्दी पिसा जाएंगे। तो चलिए पीस लेती हूँ। और ये मैंने बेलन से ही प्रेस करके पीसा है, तो ये दरदरा पाउडर बन गया है। ये देखिए बन चुका है पाउडर। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं एक प्लेट में। और ये मैंने प्लेट में निकाल लिया था और इसमें और भी मसाले मिला देंगे, जैसे नमक, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा मिर्ची और पिसा धनिया है, फिर थोड़ा सा ये मसाला है। इन सबको मिक्स कर लेंगे अब। तो चलिए अब इनको मिक्स कर लेते हैं, मिला लेती हूँ मैं चम्मच से अच्छे से।
तो ये मेरा मस, मिक्स मसाला बन के रेडी हो गया है बैंगन में भरने के लिए। और ये मैंने छोटे छोटे कांटे वाले बैंगन थे तो कांटे निकाल दिए हैं और वॉश करके रख लिए थे मैंने। देखिए कि दाग दिख रहा होगा लेकिन बिल्कुल भी ख़राब नहीं है, ये ताज़े बैंगन हैं। और मैंने इनको कट कर लिए हैं दोनों साइड से, ये देखिए बीज भी नहीं है, बहुत ही नरम वाले हैं ये। तो सबको मैंने इस तरीके से काट लिया है और जो मैंने पाउडर तैयार किया था वो इनमें भर देंगे। तो ये मैंने भर लिया है, मैं आपको दिखा नहीं पाई क्योंकि मेरे पास वीडियो बनाने वाला कोई भी नहीं है, इसलिए डायरेक्ट स्टफिंग भरने के बाद ही मैं आपको दिखा रही हूँ। तो चलिए अब इनको फ्राई करेंगे। तो ये मैं तेल डाल रही हूँ पैन में और तेल गरम हो जाएगा। उसके बाद मैंने ये एक तेज पत्ता डाला है और थोड़ा सा जीरा डाला है, थोड़े से मेथी दाना डाला है और एक हरी मिर्ची को मैंने बीच में से काट के डाल दिया है, दो टुकड़े करके, और इनको मिक्स कर लेंगे। उसके बाद अब डाल रही हूँ मैं प्याज। तो चलिए मिक्स कर लेते हैं और प्याज को अच्छे से भून लेंगे। तो ये लगभग प्याज भुन गया है और इसमें मैं एक चम्मच के करीब अदरक और लहसुन का पेस्ट डालूँगी, घर का ही बना हुआ है, और उसको भी मैंने मिक्स कर लिया है। उसके बाद ये डाल दिया है मैंने टमाटर और टमाटर को पका लेंगे। तो इसमें मैं डाल दूँगी नमक, ये नमक डाल दिया है और अब डालूँगी हल्दी, ये हल्दी पाउडर डाला है और इसको मिक्स करके ढक के पका लेंगे। और इधर लाल मिर्ची, धनिया पाउडर और थोड़ा सा जो मैंने मसाला बनाया था वो निकाल लिया है मैंने। तो ये जब टमाटर पक जाएंगे तो इसमें मैं डाल दूँगी। तो लगभग हाँ मैंने प्रेस करके देख लिया है टमाटर, तो ये टमाटर गल गया है। तो अब मैं इसमें डालूँगी ये मसाले जो निकाले थे वो वाले, और मिक्स करके थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे। तो ये पानी डाल रही हूँ मैं इसमें।
और डाल दिया है मैंने पानी, तो अब इसको मिक्स कर लेंगे। और ये ढक के पका लिए हैं तो लगभग मसाला बन के तैयार हो गया है। तो अब मैं इसमें डालूँगी बैंगन। जो स्टफिंग करके रखा हुआ था बैंगन, वो मैंने इसमें डाल दिया है। तो अब इसको मिक्स कर लेंगे और ये हो गया है मिक्स। और अब इसको ढक के फिर से दो तीन बार मैंने बीच बीच में चला दी थी सब्ज़ी को। तो ये लगभग बन के रेडी हो गया है। एक बार फिर से फिर भी मैंने ढक दिया था इसको और अब फाइनली सब्ज़ी बन के भरवा बैंगन बन के रेडी हो गए हैं। तो अब इसमें डालेंगे धनिया। तो देख लीजिए कि मेरी सब्ज़ी भरवा बैंगन बना, बन के रेडी हो गया है। तो चलिए आप लोग भी आ जाइए। अब मैं प्लेट लगा लेती हूँ। तो ये मेरी प्लेट लग गई है और आप लोग भी आ जाइए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरे बैंगन, भरवा बैंगन की recipe कैसी बनी।
तो फ्रेंड्स बताइएगा, मैंने जो बैंग, भरवा बैंगन बनाए हैं, उसकी recipe आपको कैसी लगी? और अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि अगली वीडियो आपके पास आ सके। तब तक के लिए इस वीडियो को देखिएगा और।